हेलो फ्रेंड्स, Python सीरीज़ में आपका स्वागत है और मेरा नाम है वरिंदर सिंह। पिछले सेशन में हमने देखा किस प्रकार से हम इंस्टॉलर को डाउनलोड कर सकते हैं। इस सेशन में हम देखेंगे डाउनलोड किए हुए इंस्टॉलर से हम अपने System में Python को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे डेस्कटॉप पे Python अवेलेबल है क्योंकि मैंने यहीं पे डाउनलोड किया है। आपने जहाँ पे डाउनलोड किया है वहाँ पे आप जाकर इसे एंटर कर दें या डबल क्लिक कर दें। एक Python का इंस्टॉलर आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। आपके पास यहाँ पे एक इंस्टॉलर ओपन हो गया है जिसको फॉलो करते हुए मैं Python को इंस्टॉल करने वाला हूँ। यदि आप यहाँ देखें तो Install Now का बटन पे क्लिक करके आप आसानी से Python को इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये जो पाथ आपके पास अवेलेबल है, इस पाथ को ज़रूर ध्यान रखिएगा क्योंकि ये पाथ हमारे आगे आने वाले समय में काम आने वाला है। आप चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं इंस्टॉलेशन पाथ को, लेकिन अभी मैं इसको डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ यहाँ पे। और Install Now के जो ऑप्शन है वो डिफ़ॉल्ट सेटअप ऑप्शन है। आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते चले जाएंगे तो आपके पास Python इंस्टॉल हो जाएगी। लेकिन मैं यहाँ पे कस्टमाइज इंस्टॉलेशन में फीचर्स के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। हालांकि यहाँ ऑप्शनल फीचर दिया गया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप सभी के सभी फीचर को अपने System में इंस्टॉल करें। सबसे पहले डॉक्यूमेंटेशन है, Python से रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन फाइल आपको अवेलेबल हो जाएगी। पिप पी आई पी अवेलेबल है जिसमें Python के जो पैकेजेस हैं वो डाउनलोड और इंस्टॉल किए जा सकते हैं। इसके अलावा I D L E जिसमें डेवलपमेंट एनवायरनमेंट आपको दिया गया है Python के द्वारा, जहां पे आप अपने Python के प्रोग्राम को रन करके देख सकते हैं। ये Python का जो I D L E साथ दिया गया है, यानी कि जो डेवलपमेंट एनवायरनमेंट दिया गया है, यहाँ पे आप अपने Python के प्रोग्राम्स को रन करके देख पाएंगे। Python का टेस्ट सूट है जिसमें आपके पास स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज के जो Functions हैं उनको एक लाइब्रेरी सेट आप इंस्टॉल कर पाएंगे Python टेस्ट सूट से। पी वाई लॉन्चर है और सभी यूज़र पे इंस्टॉल कीजिए ताकि अगर आपके System पे एक से ज़्यादा यूज़र बैठते हैं तो सभी इसका बेनिफिट ले पाएँ। परंतु यदि आप केवल उस यूज़र के लिए जिस यूज़र में अभी आप हैं और उसमें ही इंस्टॉल करना चाहते हैं तो फिर इसे अनचेक कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए इसको मैं यही रहने देता हूँ। नेक्स्ट, आपके पास यहाँ पे देखिए फिर से एडवांस ऑप्शंस है। आप यहाँ पे फिर से इन ऑप्शंस को ऑन ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पे आप पाथ चाहें तो चेंज कर सकते हैं। इस पाथ को मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि ये पाथ मेरे पास यूज़ होने वाला है। मैंने सेलेक्ट करके कंट्रोल सी कर लिया है। और अगर आपने पाथ चेंज किया है इंस्टॉलेशन का तो फिर वो पाथ कॉपी रखिएगा क्योंकि हमें अभी इस पाथ को एनवायरमेंटल पाथ में सेटअप करना है। वो क्यों है वो जानकारी मैं सेशन में देने वाला हूँ। इंस्टॉल करने के लिए बस आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक करें और अगर इस तरह से कोई एप्लीकेशन मैसेज है Python के द्वारा, इंस्टॉलर के द्वारा, तो आप इसे येस कर दें। यहाँ पे देखिए Python इंस्टॉलेशन शुरू हो गया है। एक सेटअप प्रोग्रेस है जिसमें कुछ ही सेकंड्स के बाद आपके System पे ये Python जो है इंस्टॉल हो जाएगा। उससे रिलेटेड जो आईडीएल एनवायरनमेंट था या जो हमारे पास बाकी पी वाई लॉन्चर था वो सारी चीज़ें साथ के साथ ही इंस्टॉल होने वाली हैं।
फाइनली हमारे पास यहाँ पे Python इंस्टॉल हो गया है। आप Python के द्वारा दिए गए ऑनलाइन ट्यूटोरियल भी यहाँ से देख सकते हैं और नया क्या फीचर ऐड हुआ है इस Python के वर्जन में वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा एक डिसेबल पेज लेंथ लिमिट है, इसको छोड़ देते हैं अभी, इसकी ज़रूरत आपको नहीं है और यहाँ से मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। तो Python मेरे पास इंस्टॉल हो गया है। ये जानकारी मैं यहाँ से ले सकता हूँ। स्टार्ट पे अगर मैं जाऊँ तो यहाँ ऊपर देखें तो Python 3.8 Modules डॉक्यूमेंट जो हैं यहाँ पे इंस्टॉल हो गए हैं। अगर मैं एक्सपेंड करके देखूँ तो आइडल Python 3.864 बिट इंस्टॉल हो गया है Python एनवायरनमेंट और साथ ही Python जो है वो 3.8 जो है 64 बिट वर्जन जो है वो भी मेरे पास इंस्टॉल हो गया है। तो ये सारी चीज़ें मेरे पास अवेलेबल हो गई हैं। तो इस तरह से इस सेशन में हमने देखा कि Python को इंस्टॉल किस प्रकार से किया जा सकता है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है मुझे डिस्कस जो करना है वो अगले सेशन में हम Python के पाथ को कैसे सेटअप कर सकते हैं ताकि हम आसानी से Python प्रोग्राम को कहीं से भी रन कर पाएँ। धन्यवाद।